हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करूंगी आप लोगों के साथ एक बहुत ही मज़ेदार, चटपटी और टेस्टी सी recipe. और इसे मैं बनाऊंगी बची हुई बासी रोटी से, जो कि हमारे पास बहुत सारी रोटियां बच गई थी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार सी recipe. इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पे पाँच से छः रोटियाँ ले ली है। ये रोटी जो है हमारे पास रात की बची हुई थी, तो इसी से हम आज का ब्रेकफास्ट बनाएंगे और बहुत ही क्रिस्पी और चटपटी बनेगी। तो सबसे पहले हमें रोटियों को हाफ हाफ कट कर लेना है। आप चाहें तो नाइफ़ से काट लीजिए या सीजर से। तो इस तरह से हमने सारी रोटियों की कटिंग कर ली है। और अब हम एक कटोरी में एक कप maida लेंगे और उसका थिक बैटर रेडी कर लेंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इस तरह की होनी चाहिए, बहुत ही गाढ़ा होना चाहिए। अब हमें रोटियों को थोड़ा सा सिक्योर कर देना है। तो इस तरह से हमें रोटी का जो अंदर वाला पार्ट है इसमें हम थोड़ा सा maida लगाएंगे और इसे हम प्रेस कर देंगे ताकि हमारी रोटियां जो हैं खुले नहीं, ये आपस में चिपक जाएंगी। तो इस तरह से हमें सारी रोटियों को चिपका लेना है। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो मैंने जो maida का घोल बनाया था उसको हम एक साइड पर इस तरह से लगा लेंगे और इसको हम कोन की तरह इस तरह से रोल करते हुए मोड़ लेंगे। और इसमें मोड़ने के बाद ये देखिए, ये हमारा रोटी का कोन जो है बिल्कुल रेडी हो जाएगा, जैसे आइसक्रीम का कोन होता है। और जो खुला हुआ पार्ट है इस तरह से इसके ऊपर भी हमें मैदे का घोल लगा देना है ताकि कोई पोर्शन खुला ना रहे और फ्राई करते वक्त इसमें ऑयल ना जाए। और इसको इस तरह से बनाने के बाद हमें पंखे की हवा में 10 मिनट के लिए रख देना है। और हाँ व्यूअर्स, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली हर नई recipe का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और यहाँ पे हमारा दूसरा वाला भी कोन बनकर रेडी हो चुका है। इसी तरह से हम बाकी के सारे कोन बनाकर रेडी कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारा कोन हमारा बन चुका है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। यहाँ पे हमने गैस पे एक पैन रख दिया है, उसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल और उसमें डालेंगे चॉप किया हुआ अदरक और लहसुन। और इसको हमें एक से डेढ़ मिनट तक हल्का सा भून लेना है ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तो इसमें हम एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ डाल देंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे प्याज भी डाल दिया है। अब हमें प्याज को भी हल्का सा गोल्डन ब्राउन कर लेना है। जब हमारा प्याज जो है गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो इसमें हम कुछ सब्जियां डालेंगे जो हमने पहले से ही चॉप करके रख लिया है। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे ग्रेट किया हुआ गाजर, और गाजर जो है हमने आधा कप लिया था और साथ ही हम इसमें आधा कप शिमला मिर्च डाल देंगे चॉप किया हुआ। और इसको हम हाई फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट तक भून लेंगे ताकि इसमें जो भी मॉइस्चर है वो ड्राई हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकती हैं हमारी सब्जियाँ जो है अच्छे से ड्राई हो चुकी है। तो अब हम इसमें डालेंगे उबला हुआ और मैश किया हुआ आलू जो हमने पहले से बॉईल करके और मैश कर लिया है। ये हमने तीन आलू लिया था जिसको हमने अच्छे से मैश कर लिया है। तो आलू हम इसमें डाल देते हैं और इसे भी हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और इस स्टेज पे हमें फ्लेम को लो कर देना है क्योंकि हमारी सब्जियाँ जो है ड्राई हो चुकी हैं। तो हमें सब्जियों को आलू में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे कुटी हुई मिर्च, लाल मिर्च, chili flakes जिसको बोलते हैं। हाफ टी स्पून हम काली मिर्च डालेंगे कुटी हुई फ्रेश। थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे और भुने हुए जीरा का पाउडर डालेंगे। साथ ही हम इसमें आमचूर पाउडर डालेंगे। अगर आमचूर पाउडर नहीं है तो आप इसमें नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन सबको हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। हमें बहुत सारे इसमें मसाले नहीं डालने हैं। तो इस तरह से हमें आलूओं को भून लेना है, मिक्स कर लेना है और गैस के फ्लेम को ऑफ़ करके हम इसमें फ्रेश धनिया की पत्ती डालेंगे चॉप किया हुआ, और इसे डालने के बाद हमें मिक्स कर देना है और इसे हम ठंडा होने के लिए एक बाउल में निकाल कर रख देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो हमें इसको इस तरह से रोटी के कोन में फिल कर देना है। आप देख सकते हैं जैसे मैं कर रही हूँ। और कोने में ज़्यादातर जो है अच्छी तरह से नहीं जा पाता है तो हम चम्मच को उल्टा कर इसको हम फिल कर लेंगे। तो इस तरह से हम इसमें भर लेंगे आलू को। आप चाहे तो आलू की जगह पनीर भी इसमें स्टफ़ कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने सारे कोन में आलू की फिलिंग भर दी है। अब चलते हैं इसमें एक और फाइनल टच देने के लिए। तो यहाँ पर देखिए हमारी पूरी कोन जो है रेडी हो चुकी है। तो यहाँ पे हमने ले लिया है बारीक वाली सेवई जो हमने पहले से रोस्ट करके रखी है। अगर सेवई नहीं है तो ब्रेड क्रम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें मैदे के घोल में इसको ड्रिप कर लेना है और हमें सेवई को इस तरह से इसके ऊपर लगा देना है। इस तरह से इसकी कोटिंग कर देनी है ऊपर के साइड में और हल्के हल्के हाथों से इस तरह से आप प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी पोर्शन खुला ना रहे। और साइडों में हम इस तरह घुमाते हुए इसकी कोटिंग कर लेनी है। अगर सेवई नहीं है आपके पास तो ब्रेड क्रम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि मैंने पहले बताया आपको। तो इस तरह से हमें सारे कोन को डिप करके और कोटिंग कर लेनी है और ये अब रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे अब देख सकते हैं हमने ऑयल गरम कर रखा है और फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। उसमें एक एक करके हम सारे रोटी का कोन इस तरह से डाल देंगे और आपको जितना इसमें डालना है उतना ही डालें ताकि आपको इसको फ्राई करने में आसानी हो जाए। और क्रिस्पी होने तक इसे लो फ्लेम पर आप गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट में ही ये बिल्कुल रेडी हो जाता है, बिल्कुल क्रिस्पी हो जाता है। तो इसे हमें बाहर निकाल लेना है।
आप एक इसे टिश्यू पेपर पे निकाल लीजिए या ऐसे ही निकाल लीजिए। वैसे भी इसमें ऑयल बिल्कुल एब्जॉर्ब नहीं करता है। इस तरह से हमें सारा कोन जो है फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन होने तक। अब इसे आप किसी भी सॉस या चटनी के साथ खा सकते हैं या ऐसे भी आप खा सकते हैं चाय के साथ। ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। अगर आपके पास रोटी वगैरह बच जाए तो इस तरह से आप एक टाइम का नाश्ता बनाकर रेडी कर सकते हैं और इसे बनाने में बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता है। आप चाहें तो आलू की जगह और भी सारी स्टफिंग इसमें कर सकते हैं। सिर्फ आप अपने हिसाब से जो भी मनपसंद हो आपकी सब्जियां वो इसमें ऐड कर सकते हैं। तो आज की recipe आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना ना भूलें। और आपके एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए अच्छी अच्छी recipe बनाने का। और आपने अभी तक हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो कर लें, प्रोफाइल लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही नई नई recipe के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.